हेलो फ्रेंट्स नमस्कार मेरा नाम जसराज और आप देख रहे हैं जिसोल कंप्यूटर चनल फ्रेंट्स आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप Microsoft Edge के अंदर Internet Explorer 11 को आप कैसे यूज करेंगे तो हमारे को काफी ऐसी वेबसेट होती है जो हमारे को Internet Explorer में चलाना पड़ता है नहीं तो वेबसेट प्रोपर काम नहीं करती है तो इस वीडियो को आप सुरु से लेकर लाश्ट पूरा जरूर देखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले है तो सबसे पहले आपको अपने Windows आपके पास में चाहे Windows 10 है चाहे Windows 11 है उसके अंदर आप सबसे पहले अपना Microsoft Edge है उसको उपन कर लीजिए उसके लिए अगर Internet Explorer 11 की requirement है तो उसी के अंदर ही चलेगा तो यहां से मैं इसको close करता हूँ और Microsoft Edge को open करता हूँ इसके अंदर हमारे को Internet Explorer 11 को कैसे enable करना है वो इस वीडियो के अंदर अपन सीखेंगे तो सबसे पहले अपन यहां पर three dot पे क्लिक करेंगे और यहां पर setting पे क्लिक करेंगे उसके बाद में अपन यहां पर क्लिक करेंगे default browser पे और उसके बाद में आप यहां पर allow side लिखा हुआ है जैसे कि मैं यहां पर यह बैंकिंग की वेबसाइट यहां से उपन करता हूं और यहां पर मैं क्लिक करता हूं और यहां पर रिलोड इंटरनेट एक्सप्लोर मोड पर क्लिक करता हूं तो यह हमारी वेबसाइट है यह इंटरनेट एक्सप्लोर के अंदर उपन हो जाएगी इस को Unable करने के लिए अपन यहांपर click करेंगे उसके बाद में यहां पर पूरा नीचे scroll करतेंगे और यहां पर आपन नीचे देखेंगे तो यहांपर आप दुढ सकते हो Internet does प्रेंद को यहां से जी ब जासे इसे बटन उपर तो बिश्यव performed करते तो अपन डारेक्ट यहां कर क्लिक करेंगे, तो ये website directly internet explorer के अंदर open हो जाएगी, क्योंकि ये website में भी open करके रखी, इसलिए open नहीं हो रहे, मैं वेबसाइट में अपने internet explorer का आइकन आ गया है, हमारी website यहां से open हो जाएगी, तो इस परकार से आप अपने Windows के अंदर Microsoft Edge के अंदर आप अपनी बैंक की वेबसाइट या कोई भी वेबसाइट जो आप यूज करते हो उस वेबसाइट को इस हिसाफ से आप यूज कर सकते हो जैसे कि मैं आपको यहां से दुबार आप भी बता देता हूँ यहां पर अपन Microsoft Edge को उपन करते हैं यहां पर वेबसाइट उपन करते हैं उसके बाद में अपन यहां पर क्लिक करते हैं इंटरनेट एक्सप्लोर मोड पे तो यह हमारी वेबसाइट है वो डिरेक्ली एक्सप्लोर 11 को यूज कर सकते हूँ